आज उस महान व्यक्ति के बारे में बात करना चाहता हूँ जिन्होंने Jallianwala Bagh में हुए लोगों पर हमले का बदला लिया था। अफसोस यह है कि इन्हें बहुत कम लोग जानते हैं। मैं बात कर रहा हूँ शहीद Sardar Udham Singh जी की, जिनका देश के लिए बलिदान किसी पन्ने में छिप गया। Sardar Udham Singh का जन्म 26 दिसंबर 1899 में सुनम नामक गांव में हुआ था। मात्र दो साल की उम्र में उनकी मां का स्वर्गवास हो गया था। मां के गुजर जाने के बाद Udham Singh और उनके बड़े भाई का पालन पोषण उनके पिता ने किया, पर यह भी ज्यादा देर तक नहीं चला था। जब वे आठ साल के थे उनके पिता का भी निधन हो गया और Udham Singh और उनके बड़े भाई को अनाथालय में डाल दिया गया। Sardar Udham Singh बचपन से ही देश के प्रति प्यार और सम्मान था और अंग्रेजों के प्रति नफरतें। अनाथालय से शिक्षा लेने के बाद उस अनाथालय को छोड़ दिया उन्होंने, जिसके बाद 13 अप्रैल 1919 में 20,000 से ज़्यादा लोग ने अंग्रेजों के रॉलेट एक्ट के खिलाफ प्रदर्शन किया था और Sardar Udham Singh वहां पर मौजूद थे और ये प्रदर्शन शुरू था Jallianwala Bagh में। Sardar Udham Singh जी अपनी समाज सेवा करते हुए लोगों को पानी पिला रहे थे। उस समय punjab का गवर्नर Michael O'Dwyer था और उसे जब पता चला कि उसके खिलाफ प्रदर्शन शुरू है तो उसने अपने सेना को लोगों को गोलियों से भून देने का आदेश दिया और अंग्रेजी सेना ने करीबन आधा घंटा लगातार गोली चलाई, जिसमें हजारों की संख्या में लोग मारे गए। आधे लोग भगदड़ में भीड़ के कुचल जाने की वजह से मारे गए और यह दृश्य बड़ा दर्दनाक था। लोगों को मारने के लिए Michael O'Dwyer ने गेट पे बड़ा सा तोप रखा हुआ था। जो गेट से भागने की कोशिश करता वो मारा जाता और जिसे कुछ दिखाई नहीं पड़ता वो बचने के लिए कुएं में कूद जाता और कुएं में लाशों की ढेर पड़ी रहती। जैसे तैसे Sardar Udham Singh वहां से बच निकले, पर वो देखा हुआ दर्दनाक दृश्य उनकी आंखों में छप गया था और उन्होंने punjab के गवर्नर Michael O'Dwyer को मारने की प्रतिज्ञा ली। वो सिर्फ 20 साल के थे उस वक्त। 1924 में वो Ghadar Party से ज्वाइन हुए और शहीद भगत सिंह जी के पद चिन्हों पर चलने लगे। कुछ काम करके उन्होंने पैसे जुटाए ताकि वो गवर्नर डायर को मारने के लिए हथियार खरीद सके। अवैध हथियार रखने के जुर्म में उन्हें पाँच साल के जेल की सजा सुनाई गई, पर वो अपने मकसद को पूरा करना चाहते थे। जैसे ही वो जेल से निकले वो London की तरफ रवाना हुए Michael O'Dwyer को मारने के लिए। London में कुछ दिन रहने के बाद उन्होंने रिवॉल्वर खरीदी थी। उनकी एक ख्वाहिश थी कि माइकल डायर को भरी सभा में मारा जाए, जैसे उसने Jallianwala Bagh में लोगों को मारा था। 13 मार्च 1940 में Caxton Hall London में माइकल डायर के सम्मान में कार्यक्रम चल रहा था। वहां किताब में Udham Singh ने अपनी रिवॉल्वर छुपाई हुई थी। थोड़ी देर बाद वो स्टेज के तरफ जाकर उस Michael O'Dwyer को लगातार तीन गोलियां मारी। मारने के बाद उन्होंने अपने आप को सरेंडर कर दिया। सरेंडर उन्होंने इसलिए किया था क्योंकि उनका कहना था कि मेरे फांसी चढ़ जाने के बाद हजारों Udham Singh देश में जन्म लेंगे। 31 जुलाई 1940 में London में शहीद Sardar Udham Singh जी को फांसी हुई और वो देश के लिए शहीद हो गए। प्रणाम है ऐसे शूरवीर को। देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।